हरियाना के बारे में आज हम डिसक्स करेंगे, इस्टेट हुड है, गठन हुआ था, एक नवंबर 1966 को 1966, कैपिटल इस चंडीगर, चीफ मिनिस्टर इस मनोहलाल खटर, एंड सत्य देव नारायन आरी, अगर आपको याद हो तो यही एक्जाम को कोशन रहा था, एक्जाम को अब उनको किस स्टेट में भेज दिया गया, वो भी जड़ा कमेंट बॉक्स में आंसर देखे, आप मुझे बता सकते हैं तो बहतर रहेगा, इस्टेट हुड एक नवंबर 1966, कैपिटल इस चंडीगर, चीफ मिनिस्टर मनोहरलाल खटर, सत्यदीव नारायन आर इस गवरनर, याद रखेगा, 221005, मतलब क्या हुआ, डिस्टेक रहे 22, लोगसभा सीट रहीं 10, राजिसभा सीटों की संख्या की बात करते हैं, तो 5 राजिसभा सीट हैं आपकी हरियाना में, वेस्टेट इनके साथ बॉर्डर शेर करता है, आप देख सकते हैं, इन स्टेट के साथ बॉ पहले दो दो चीज़ याद रख लिए, सुल्तानपुर, कलेश्वर, ये नैश्ट पाक से दो की हरियाना राजिमेस्तित हैं, विंदबास, खप्रावास और चिल्चिला, ये वाइल लाजिमेस्तित हैं, जो कि आपके किस राजिमे हैं, याद रखना हरियाना में, अबूब अबूब शहर सरस्वती नहर, ये वाइल लाजिमेस्तित हैं, बीर सिकरगड वाइल लाजिमेस्तित हैं, अब इंपॉर्टन है यहां पर गोरकपुर नुकलियर पावर प्लांट, जितने बच्चों ने कभी नहीं गोरकपुर नुकलियर पावर प्लांट को पढ़ाओ तो वो तो आंग बंद करके टिक लगा देंगे भाई यह अपना उत्तर प्रदेश है जहां पर कह सकते हैं गोरखपुर नुकलियर पावर प्लांट है पड़ याद रखने है गोरखपुर नाम से गोरखपुर नहीं यह हर्याना में है यह कोशन गलत होने वाला जैसे की सलीम अली नैशनल पाक आग बंद करके कहां पर टिक करेंगे आप आग बंद करके जमू अन कश्मीर टिक करेंगे अब भाई सलीम की बात हुई तो सलीम अली वर्ड सेंचुरी भी है अब सलीम अली वर्ड सेंचुरी भी है तो आप तो कह देंगे भाई यह नैशनल पाक वर्ड सेंच में से